छोटे व्यवसायी और समाज के विभिन्न तबकों के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी द्वारा गरीब कल्याण पैकेज की घोषणा एक सराहनीय पहल है। हम इस पैकेज का अभिनंदन करते हैं, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के प्रति आभार व्यक्त करते हैं। एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का ये पैकेज 80 करोड़ से अधिक लोगों जो लॉकडाउन का सामना कर रहे हैं, उनके जीवन को एक नई दिशा देने में इसका बहुत बड़ा रोल होगा। सचमुच ये प्रयास अभिनंदनीय है। उत्तर प्रदेश के अंदर लॉकडाउन के अंदर हमने सभी 75 जनपदों में सफलतापूर्वक अपने 23 करोड़ जनता के स्वस्थ और सुरक्षित भविष्य के लिए लॉकडाउन की कार्रवाई पूरी तरह प्रभावी ढंग से लागू हो रही है। इस दृष्टि से हम लोगों ने पहले ही प्रदेश के अंदर निर्माण श्रमिकों, ठेला, खोमचा, रेहड़ी, ई रिक्शा, रिक्शा, पल्लेदार, इन सब के लिए पहले से ही हम लोगों ने भरण पोषण भत्ते की भी घोषणा की है। अंत्योदय, मनरेगा मजदूर और अन्य सभी परिवारों के लिए खाद्यान्न की व्यवस्था के साथ ही हम लोगों ने निराश्रित महिला पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन, दिव्यांगजन पेंशन की राशि को भी सभी लोगों तक पहुंचाने की एक कार्रवाई को भी आगे बढ़ाया है। ये कार्रवाई हमारी युद्ध स्तर पर चल रही है, लेकिन सार्वजनिक स्थानों पर भीड़-भाड़ न हो, इस पर हमारा फोकस है। और मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि आज डोर स्टेप डिलीवरी यानी घर-घर लोगों के लिए आवश्यक सामग्री पहुंचाने की दिशा में पूरे प्रदेश में 18,750 वाहन इस सेवा में, जनता जनार्दन की सेवा में प्रदेश के अंदर लगाए गए हैं। खासतौर पर यह सेवा हम लोगों के द्वारा दूध की आपूर्ति घर-घर करने में, सब्जी की आपूर्ति घर-घर तक पहुंचाने में, खाद्यान्न की आपूर्ति घर-घर पहुंचाने में, इसके अलावा जो निराश्रित लोग हैं, रेन बसेरों में रह रहे हैं, बॉर्डर क्षेत्र में रह रहे हैं, निर्माण श्रमिक हैं, जिनके पास कुछ भी ऐसा साधन नहीं कि भोजन बना सकें या कोई कर सकें, उनके लिए कम्युनिटी किचन के माध्यम से भी भोजन पहुंचाने की व्यवस्था प्रारंभ कर दी गई है। और इसमें भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए स्वयंसेवकों ने भी युद्ध स्तर पर आगे जा करके अपनी सेवाएं देना प्रारंभ किया है। वे वॉलंटियर्स जगह-जगह जा करके प्रशासन के साथ सहयोगी बन करके उन्हें घर-घर तक या उन जरूरतमंदों तक पहुंचाने का कार्य प्रदेश के अंदर युद्ध स्तर पर कर रहे हैं।
आज सात लाख लीटर से अधिक दूध हम लोगों ने उन ज़रूरतमंद परिवारों तक पहुंचाया है जो दूध के लिए जिन लोगों की डिमांड थी या जिन लो, जो लोग मार्केट में या डेयरी में जाकर के दूध खरीदते थे, उन लोगों के घरों तक पहुंचाने की कार्रवाई सफलतापूर्वक प्रदेश के अंदर की गई है। इसके अलावा सब्जी के ठेलों को, खाद्यान्न की आपूर्ति को, दवा की आपूर्ति को भी घर घर तक पहुंचाने के लिए कार्रवाई की गई है। साठ हजार ग्राम पंचायतों में मुख्यमंत्री हेल्पलाइन की सेवाएं भी दी देने की कार्रवाई की जा रही है, जिसमें मुख्यमंत्री हेल्पलाइन के माध्यम से प्रत्येक ग्राम पंचायत से संवाद बनाना, बाहर से आए हुए लोगों को ट्रैक करना, उनके उपचार और उन्हें यहाँ पर प्रदेश के अंदर होम क्वारंटाइन के साथ जोड़ने की कार्रवाई के साथ ही ज़रूरतमंद परिवारों की क्या आवश्यकताएं हैं, उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भी कार्रवाई युद्ध स्तर पर प्रदेश के अंदर प्रारंभ हुई है। इसके साथ ही हम लोगों ने प्रदेश के अंदर स्वास्थ्य सुविधाओं की दृष्टि से भी और जनता की सुविधा की दृष्टि से भी, राज्य के जो लोग बाहर रहते हैं उन दृष्टि से भी हम लोगों ने आज ग्यारह कमेटियों का गठन किया है। UP का एक्शन प्लान Coronavirus की दृष्टि से जो हमारा तैयार होना था वह प्रभावी हो चुका है, जिसमें एक कमेटी चीफ सेक्रेटरी की अध्यक्षता में काम कर रही है। यह कमेटी इंटर स्टेट से जुड़े हुए मामले, भारत सरकार के साथ संवाद बनाना, साथ साथ निर्माण श्रमिक, साथ साथ शिक्षा से जुड़े हुए लोगों को, सेवायोजन से जुड़े हुए लोगों को और अन्य राज्यों में जो हमारे कार्यरत श्रमिक हैं या अन्य जो भी कर्मचारी वहाँ कार्य करते हैं, उन लोगों के साथ संवाद बनाने के लिए चीफ सेक्रेटरी की अध्यक्षता की कमेटी कार्य कर रही है और इसने अपना कार्य प्रारंभ कर दिया है। दूसरी कमेटी हम लोगों ने प्रदेश के अंदर आईडीसी की औद्योगिक विकास आयुक्त की अध्यक्षता में बनाई है। इस कमेटी में हम लोगों ने औद्योगिक विकास के प्रमुख सचिव को, साथ साथ श्रम और सेवा योजन के प्रमुख सचिव को इसके साथ जोड़ा है और इस कमेटी का काम है कि जितने भी निर्माण श्रमिक हैं, जितने भी औद्योगिक संस्थान हैं, जितने भी शिक्षण संस्थाएं हैं, इन सभी से जुड़े हुए सभी लोगों को जो छुट्टी दी गई है लीव विथ सैलरी के साथ इसको सुनिश्चित करना, श्रमिकों को उनका भरण पोषण भत्ता समय पे मिल सके, इसके लिए कमेटी कार्य करेगी और निरंतर इसको प्रभावी रूप से आगे बढ़ाने का कार्य भी करने का कार्य तेजी से इन्होंने कर दिया है, जिसमें ठेला है, रिक्शा है, खुमचा है।
रेहड़ी है, पटरी व्यवसायी हैं, इन सबको भी एक हज़ार रुपये का तत्काल भरण पोषण भत्ता उपलब्ध कराने की कार्रवाई के साथ ही हर जनपद में जिलाधिकारियों को इस बात के लिए अधिकृत किया गया है, ग्रामीण क्षेत्र या शहरी क्षेत्र, जिन्हें किसी भी योजना से आच्छादित नहीं किया गया है और उनके पास कुछ भी नहीं है, उनको तत्काल एक हज़ार रुपये की धनराशि और खाद्यान्न उपलब्ध कराने की व्यवस्था वे इस स्तर पर करें। तीसरी कमेटी जो हमारे कृषि उत्पादन आयुक्त की अध्यक्षता में है, इसमें प्रमुख सचिव कृषि हैं, प्रमुख सचिव खाद्य और रसद हैं, ये सभी लोग मिलकर के इसमें काम कर, डायरेक्टर मंडी भी हैं। इस कमेटी के द्वारा डोर स्टेप डिलीवरी यानी घर घर खाद्यान्न पहुंचाने की कार्रवाई ये कमेटी कर रही है। इस कमेटी के द्वारा एक एक चीज़ को मॉनिटर करने का, दूध है, सब्जी है, खाद्यान्न है, यह कमेटी घर तक, हर घर तक पहुंचाने की कार्रवाई इस कमेटी के द्वारा मॉनिटर किया जा रहा है और लगातार हर जनपद में इसके लिए इन्होंने कार्रवाई प्रारंभ की है। चौथी कमेटी अपर मुख्य सचिव गृह की अध्यक्षता में है। लॉकडाउन की कार्रवाई को सफलतापूर्वक आगे बढ़ाने के लिए ये कमेटी युद्ध स्तर पर कार्य कर रही है, जिसमें ज्वाइंट पेट्रोलिंग जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक की, कमिश्नर और आईजी की, इसी प्रकार से निचले स्तर के एडीएम और एडिशनल एसपी की, ज्वाइंट मजिस्ट्रेट और डिप्टी एसपी की, ये कमेटी इसको देखेगी। लॉकडाउन की कार्रवाई को सफलतापूर्वक कार्रवाई करना, जमाखोरों के खिलाफ, कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ, अधिक दाम वसूलने वाल-, वसूलने वालों के खिलाफ भी प्रभावी कार्रवाई ये कमेटी इसमें देख रही है। चौथी कमेटी अपर मुख्य सचिव राजस्व की अध्यक्षता में है, जो राहत आयुक्त के साथ ही विभिन्न विभागों के एक एक प्रतिनिधि को रख करके 24 घंटे कंट्रोल रूम प्रदेश के साथ साथ हर एक जनपद में इस कार्रवाई को सुनिश्चित करने की कार्रवाई कर रही है। कंट्रोल रूम से सारी व्यवस्थाएं जुड़ चुकी हैं, इसको आगे बढ़ाने का कार्य एक कमेटी देख रही है। छठी कमेटी हम लोगों ने जो बनाई है वह प्रमुख सचिव ग्राम्य विकास और पंचायती राज की अध्यक्षता में है, जिसमें प्रमुख सचिव नगर विकास, प्रमुख सचिव आवास, ये सभी लोग इसके साथ में हैं, जो ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में पेयजल की आपूर्ति को सुनिश्चित करने, स्वच्छता और सैनिटाइजेशन की कार्रवाई को शत प्रतिशत आगे बढ़ाने की कार्रवाई के साथ एक कमेटी कार्य कर रही है। ये उन सभी क्षेत्रों में सफलतापूर्वक इस कार्य को आगे बढ़ा रही है। सातवीं कमेटी जो हम लोगों ने बनाई है वह प्रमुख सचिव स्वास्थ्य और परिवार कल्याण की अध्यक्षता में बनाई है, जिसमें प्रमुख सचिव स्वास्थ्य और परिवार कल्याण के साथ ही प्रमुख सचिव चिकित्सा शिक्षा, प्रमुख सचिव एमएसएमई, इन सबको रखा गया है और इनकी एक कमेटी इस पर कार्य कर रही है। होम क्वारंटाइन को चेक करना, हॉस्पिटल में भी जो चिकित्सक हैं, जो चिकित्सा कर्मी हैं, पैरामेडिकल का, नर्सिंग का स्टाफ है या इस सेवा के साथ जुड़े हुए उन लोगों को भी हॉस्पिटल में क्वारंटाइन रूम की व्यवस्था उनके लिए करना, आइसोलेशन वार्ड की व्यवस्था करना, पर्याप्त मात्रा में वेंटिलेटर वेंटिलेटर्स की व्यवस्था करना और दवा की आपूर्ति, मशीन, मास्क, ग्लव्स, पीपीई, इन सब की आपूर्ति को यह कमेटी देख रही है। पूरे प्रदेश के अंदर इस कमेटी के द्वारा अब तक ग्यारह हजार से अधिक आइसोलेशन के बेड उपलब्ध कराए जा चुके हैं और कुशलतापूर्वक ये कार्य कर रही है। ट्रेनिंग के कार्यक्रम के साथ साथ जांच आदि की कार्रवाई को भी अलग-अलग मेडिकल कॉलेजेज में, इंस्टीट्यूट्स में हम इस कार्रवाई को आगे बढ़ा सकेंगे। यह भी युद्ध स्तर पर अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाने का कार्य ये कमेटी प्रदेश के अंदर सफलतापूर्वक आगे बढ़ाने का कार्य कर रही है। एक कमेटी हम लोगों ने डीजीपी की अध्यक्षता में बनाई है। सभी पुलिस लाइन, सभी थाने, सभी ट्रेनिंग सेंटर, सभी प्रकार के जो पीएससी की बटालियन और वाहिनियां हैं, इन सब में स्वच्छता के साथ साथ सैनिटाइजेशन की व्यवस्था करना, आवश्यकता पड़ने पर मैन पावर की आपूर्ति फील्ड में तैनात करने के लिए उपलब्ध कराना और वहां पे उनके स्वास्थ्य के साथ साथ प्रॉपर चेकिंग की व्यवस्था के साथ ही जेलों में भी जो कैदी मौजूद हैं उन सभी को हम लोग कैसे सैनिटाइज कर सकें, कैसे उनको भी हम लोग Corona वायरस से बचा सकें, इसके बारे में डीजीपी की अध्यक्षता की कमेटी काम कर रही है, जिनमें डीजी जेल मौजूद उनके साथ हैं, डीजी ट्रेनिंग उनके साथ में हैं, ये डीजी लॉ एंड ऑर्डर हैं, ये डीजी पीएसी हैं, ये सभी लोग उनके साथ इस कमेटी में काम करने जा रहे, कार्य कर रहे हैं। एक कमेटी हम लोगों ने बनाई है प्रमुख सचिव मुख्यमंत्री, जो पूरे प्रदेश के अंदर किसी भी व्यक्ति की कोई समस्या है तो आईजीआरएस पोर्टल और सीएम हेल्पलाइन को और प्रभावी ढंग से आम जनता की सेवा के लिए उसको प्रभावी ढंग से आगे बढ़ाना और अंतर विभागीय समन्वय के माध्यम से इन कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने की कार्रवाई करना। एक कमेटी हमने ग्यारहवीं कमेटी जो बनाई है वो बनाई है प्रमुख सचिव पशुपालन की अध्यक्षता में। ये कमेटी दसवीं कमेटी है जो प्रमुख सचिव पशुपालन की अध्यक्षता की कमेटी गोवंश के लिए, पशुओं के लिए चारे की व्यवस्था प्रॉपर रूप से की जा सके और यह युद्ध स्तर पर अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ा रही है। दुग्ध की आपूर्ति भी मार्केट में हो सके, फिर उसे हम डोर स्टेप डिलीवरी के माध्यम से घर घर पहुंचा सकें, इस दृष्टि से यह कमेटी, इसमें प्रमुख सचिव पशुपालन की कमेटी इस पर कार्य करेगी और ग्यारहवीं कमेटी जो हम लोगों ने बनाई है वह अपर मुख्य सचिव वित्त की अध्यक्षता में बनाई है। वर्तमान स्थिति में कहीं भी कोई धन की कमी न होने पाए, इसके लिए कमेटी बनेगी। साथ साथ भविष्य की रणनीति, क्योंकि अर्थव्यवस्था पर इसका क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है, इसके बारे में भी ये विस्तृत रूप से कमेटी कार्य करेगी। इसके लिए अपर मुख्य सचिव वित्त को, प्रमुख सचिव कृषि को, प्रमुख सचिव औद्योगिक विकास को, इन सबको इसके साथ रखा गया है। इसके साथ ही प्रमुख सचिव कृषि को इस बारे में कहा गया है, प्रमुख सचिव कृषि और प्रमुख सचिव खाद्य कि किसानों की गेहूं की फसल, सरसों की फसल और आलू फसल तैयार हो चुकी होगी, इसके बारे में रणनीति बनाएं कि प्रोक्योरमेंट की कार्रवाई को कैसे हम आगे बढ़ा सकेंगे। ये कमेटी इस पर कार्य करने जा रही है। इस प्रकार से 12 कमेटियां पूरे प्रदेश के अंदर बनकर के प्रदेश के अंदर लॉकडाउन को सफलतापूर्वक आगे बढ़ाना, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के कोरोना को परास्त करने के इस अभियान में सहभागी बनना, किसी गरीब को, किसी भी किसान को, किसी भी महिला को, किसी भी नागरिक को, मजदूर हो या व्यवसायी हो, किसी को भी कोई समस्या ना होने पाए, इसके बारे में प्रदेश सरकार पूरी प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है। हर एक व्यक्ति तक उसकी आवश्यकता के अनुरूप कार्य, उस जो भी शासन की योजनाएं हैं उन तक पहुंचाने के लिए हम पूरी प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रहे हैं। और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि आज जो राहत पैकेज, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज की जो घोषणा आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में भारत सरकार ने घोषित किया है, ये निश्चित ही दुनिया का एक यूनिक मॉडल होगा और हम लोग कोरोना को प्रस्त, परास्त कराएंगे। कोरोना परास्त होगा, भारत विजयी होगा और भारत का ये मॉडल दुनिया के अंदर भी हर एक देश अपनाएगा। इस विश्वास के साथ कोरोना के खिलाफ चल रही इस मुहिम में प्रत्येक प्रदेशवासी सहयोगी बने, लॉकडाउन की पूरी कार्रवाई में प्रशासन का सहयोग करें, ये मेरी पूरे प्रदेशवासियों से अपील होगी। लॉकडाउन की इस कार्रवाई में उनको कुछ परेशानी हो सकती है, तात्कालिक है ये, लेकिन उनके उत्तम स्वास्थ्य के लिए और उनकी, उनके परिवार की सुरक्षा के लिए, एक सुरक्षित भविष्य के लिए ये तात्कालिक उठाए गए कदम हैं। हम सब इसमें अपना सहयोग प्रदान करें, ये मेरी सबसे अपील होगी।